इस वक्त हम मौझूद हैं वेलकम पुलिस कॉलोणी में जहांके पे की वेलकम पुलिस ठाना जो छेतर है और वेलकम ठाने में आज लगबग शाम चार बजे से लाइट गायव है और लगबग अभी जिस वक्त हम रिपोर्टिंग कर रहे हैं नो घंटे हो चुके हैं लाइट लगता जो BACA से चेक जरू कर रहा है और आरी ये जारी है लेकिन यहां के जो लोग हैं जो कलोनी के निवासी है वे बेहदी समस्याओं से जूज रहे हैं देख सकते हैं आप अभी फिर से एक बार तस्वीरों में की लाइट आई है देखी जारी है टेस्ट हो रही है लेकिन अभी कुछ मिंटों में ही ये लाइट दुबारा से बंद हो जाएगी उदर थाना है जहां पर की सारी कानूनिक प्रक्रिया इस इलाके की चलती है विवस्ता चलती है और 9 गंटे से थाने में लाइट बंद है आप देख सकते हैं महिलाएं बैठी है कोलोनी की इन से समझ ल अपस में अच्छा फाल्ट हो रहा है अजी अंडर्ग्रांट फॉल्ट हो गया है तो क्या-क्या समस्या आप लोगों को भी आ रही है गर्मी है इतनी ज्यादा एक तो स्वेटिंग इतनी ज्यादा हो रही है हम लोग सर्वाइब नहीं कर पा रहे इतना इसली और पीशेंट अब बताओ इतनी गर्म में कितने प्रेशान है वे अच्छा तो किसी इसका ऑप्रेशन की पैर की अड़ी टूट रही है अच्छा हाँ आट में इनने होगन को तो पैड़ पे बैटे वे अब बताओ इतनी गर्म में कितने प्रेशान आदमी है कितना पसीन आ रहा होगा उन स्कूल में कैसे जाएंगे जिब सोएंगे नहीं निहींदारी जो बच्चे हैं यह बएठे गरफि में मता जी ने बताया कि पसीन और कई आगई घबराट भी हो रही है क्योंकि लाइट नहीं है इस इलाके में पूरी जो कलोनी है पुलिस वालों के लिए पूरी कलोनी है जो पूरी विवस्ता देखते हैं लेकिन उनी के थाने और उनी की कलोनी में आज नो गंटे से लाइट नहीं है और अभी लाइट का कोई अता पता नहीं है कि कब तक लाइट आएगी वेलकम थाने से पवनकुमार जुनेजा न्यू देली देर सुनिया की तमाब बड़ी खबरे हैं जिसकी दे आपको जोड़ती है हमसे खबरों की वही तस्वीर बिना पदले बिना ढरे सब्सक्राइब करें न्यूजर अलब लाइन को और दबाए बेल आइकन